animal movie इस साल की मोस्ट सेलिब्रेटेड movie बन चुकी है। कलेक्शन एंड कंट्रोवर्सी दोनों ही एस्पेक्ट में, जहां यह movie बॉक्स ऑफिस पर झंडे तो गाड़ ही रही है, वहीं इसके पीछे एक बहुत ही तगड़ी कंट्रोवर्सी भी चल रही है कि आखिर movie सोसाइटी को क्या मैसेज देती है या मेकर्स कितने मोरली रिस्पॉन्सिबल होंगे अगर ऑडियंस इस movie से इन्फ्लुएंस हो जाती है तो। लेकिन इसके बीच एक और कम्युनिटी है जो गूगल पर Movie Like ANIMAL सर्च कर रही है और यह वीडियो उन्हीं के लिए है, जहां हम बात करेंगे फाइव मूवीज लाइक animal. पर उससे पहले एक छोटा सा इंट्रोडक्शन। मेरा नाम है सोनू और आप देख रहे हैं Social Flux. Number five Baazigar. Baazigar SRK की मोस्ट आइकॉनिक movie में से एक है, जहां ऑडियंस ने पहली बार एसआरके को एक एंटी हीरो के कैरेक्टर में देखा था। यह movie 1993 की एक ह्यूज ब्लॉकबस्टर थी। इस movie में भी हमें animal की तरह ही एक रिवेंज स्टोरी दिखाई गई थी, जहां Ajay Sharma played by SRK अपने फादर की मौत के बदले की आग में इतना डूब जाता है कि उसके लिए सही और गलत के बीच की लाइन ब्लर हो जाती है और वह movie में अपने बदले के लिए इनोसेंट लोगों को मारने से भी नहीं कतराता। एंड ऑल्सो संदीप रेड्डी वांगा को भी एसआरके एज एंटी हीरो बहुत पसंद थे, तो आपको यह movie तो बिल्कुल भी मिस नहीं करनी चाहिए। नंबर फोर बदलापुर। बदलापुर एक स्लो बर्न रिवेंज स्टोरी है जिसे श्री राम राघवन ने डायरेक्ट किया था। इस movie में हमने वरुण धवन को एक बहुत ही डार्क कैरेक्टर में देखा था, जिसकी बीवी और बच्चे की मौत एक बैंक रॉबरी के दौरान हो जाती है, जिसके बाद वरुण धवन की लाइफ का एक मकसद होता है, वह है अपनी बीवी और बच्चे की मौत का बदला। लेकिन इस बदले के लिए वरुण धवन का कैरेक्टर रघु इनोसेंट को भी मार देता है। movie में एक स्टेज ऐसा भी आता है जहां यह तय करना मुश्किल हो जाता है कि हमारा हीरो कौन है और विलन कौन है, और यही इस movie की खासियत है। Number three Kabir Singh. Kabir Singh Sandeep Reddy Vanga की पहली movie अर्जुन रेड्डी की ही हिंदी रीमेक है और इसी movie ने संदीप को इंडिया का शायद मोस्ट सेलिब्रेटेड डायरेक्टर बनाया है। animal की तरह ही इस movie को भी लव और हेट बराबर मिला था। इस movie में हमने शाहिद कपूर को एक बहुत ही ओवर ऑब्सेस्ड लवर के अवतार में देखा था, जो एक मिसोजिनिस्ट, अल्कोहलिक, स्मोकर और एब्यूजर भी था। लेकिन जिस चीज ने ऑडियंस और क्रिटिक्स को बहुत ज्यादा ट्रिगर किया था वह है movie में दिखाया गया वुमन ट्रीटमेंट, जो कि बहुत से लेवल पर गलत था। और अगर आपने कबीर सिंह देखी है तो आप कबीर सिंह और animal में बहुत सारी सिमिलैरिटी नोटिस कर पाओगे। नंबर टू वास्तव। वास्तव संजय दत्त की एक कल्ट क्लासिक movie है जो लूजली अंडरवर्ल्ड डॉन छोटा राजन से इंस्पायर्ड है। इस movie में संजय दत्त ने रघु का कैरेक्टर प्ले किया था, जो इवेंचुअली एक क्रिमिनल फैमिली से लड़ते लड़ते खुद ही पैसे कमाने के लिए क्राइम सिंडिकेट क्रिएट कर लेता है। रघु वही इंसान है जो मॉन्स्टर से लड़ते लड़ते कब खुद मॉन्स्टर बन जाता है उसे पता ही नहीं चलता। रघु संजय दत्त का मोस्ट आइकॉनिक कैरेक्टर में से एक है, जिसका पॉप कल्चर में भी हमेशा हमें रेफरेंस मिलता रहता है। तो आपने संजय दत्त की यह आइकॉनिक movie देखी है या नहीं, हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। Number one gang of Wasseypur. Gang of Wasseypur को इंडिया का गॉडफादर भी कंसीडर किया जाता है, जिसने बहुत से अंडररेटेड एक्टर को मेन स्ट्रीम में लाने का काम किया था। एंड डेफिनेटली यह अनुराग कश्यप की बेस्ट movie तो है ही। इस movie में मनोज वाजपेयी ने सरदार खान का रोल प्ले किया है, जो अपने पिता का मौत का बदला रामाधीर सिंह से लेना चाहता है। और इस रिवेंज स्टोरी के अराउंड भी बहुत सारे सब प्लॉट हैं, जैसे सुल्तान कुरैशी का बदला। गैंग ऑफ वासेपुर एक्चुअली कई मायने में animal से सिमिलर है, चाहे बात वायलेंस की हो, मिसोजिनी की हो, या फिर जैसे गैंग ऑफ वासेपुर में वुमेन ट्रीटमेंट को दिखाया गया है, वह भी animal से काफी मिलता जुलता है। ऐसा कहना गलत नहीं होगा कि अनुराग कश्यप ने बहुत पहले ही animal जैसी ही movie ऑडियंस को एक रिलेटेबल तरीके से प्रेजेंट की थी। तो क्या आपको भी लगता है कि गैंग ऑफ वासेपुर और animal में काफी सिमिलरिटीज है? अगर है तो हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। तो ये थी फाइव मूवीज लाइक animal. अगर आपने यह movie देखी है तो आपको यह movie कैसी लगी थी, हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं।